आज हम पढ़ेंगे Anton Chekhov का एक drama the proposal. The proposal एक कॉमेडी ड्रामा है जो कि दो धनी परिवारों की प्रवृत्ति पर आधारित है, यानी कि उनके कैरेक्टर के ऊपर ये बेस्ड है, जो कि विवाह को प्रोत्साहित कर कर अपनी संपत्ति यानी कि अपनी प्रॉपर्टी बढ़ाना चाहते हैं और इसलिए वो लोग एक दूसरे के साथ संबंध बनाते हैं जिससे कि उनकी प्रॉपर्टी में सुधार हो, उनकी संपत्ति में बढ़ोतरी हो। नाटक की शुरुआत इवान लोमोव के साथ हुई। लोमोव अपने एक धनी पड़ोसी स्टेफान चुबुकोव से मिलने गए थे। लोमोव स्वयं एक धनी व्यक्ति था जो कि साफ सुथरे कपड़े पहने हुए था और चुबुकोव की एक 25 वर्षीय बेटी नातालिया का हाथ मांगने गया था। शुरू में चुबुकोव लोमोव के अचानक आने से उत्सुक हो गया और उसे ऐसा लगा कि लोमोव उसके पास पैसे मांगने आया है, जो पैसे कि वो उसे कभी भी वापस नहीं करेगा। लोमोव एक 35 वर्षीय सज्जन व्यक्ति था जो कि एक गंभीर हृदय वाला व्यक्ति था और छोटी-छोटी बातों को लेकर के आसानी से परेशान हो जाता था और उसे दिल के दौरे भी पड़ते थे। उसने सोचा कि नाताल्या एक उत्कृष्ट गृहिणी है और एक शिक्षित और औसत यानी कि एवरेज दिखने वाली महिला है, जो कि उससे शादी करने के लिए बहुत ही अच्छी और आदर्श साथी होगी। हालांकि जब चुबुकोव ने प्रस्ताव के बारे में सुना तो वो बहुत ही खुश हो गया और लोमोव को खुशी के मारे गले लगा लिया। फिर वो तुरंत अपनी बेटी नाताल्या को बुलाने के लिए अंदर गया। जब नाताल्या पहुंची तो लोमोव ने बातचीत शुरू की कैसे दोनों परिवारों के बीच में सौहार्दपूर्ण यानी कि बहुत ही अच्छे संबंध है। जब उन्होंने अपनी ज़मीन ऑक्सन मीडोज के बारे में बात की जो कि एक विवादित संपत्ति थी, यानी कि उस प्रॉपर्टी को लेकर के कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी। नाताल्या ने आपत्ति जताई कि ज़मीन उनके परिवार की है। लोमोव ये कहते हुए वापस चिल्लाए कि ज़मीन उसकी है। इन दोनों में बहस तब तक चलती रही जब तक कि लोमोव को दिल का दौरा न पड़ गया। कुछ समय बाद नाताल्या के पिता चुबुकोव भी वहां चले आए और पिता पुत्री की जोड़ी दोनों ने मिलकर कर लोमोव को बहुत भला बुरा सुनाया। आप अपमानित महसूस कर कर लोमोव घर से बाहर निकलने लगा और बातों ही बातों ने चुबुकोव ने नाताल्या के लिए आए हुए विवाह के प्रस्ताव के बारे में बताया। यह सुनकर नाताल्या को लोमोव का अपमान करने के बारे में सोचकर पछतावा होने लगा और उसने अपने पिता से लोमोव को वापस लाने के लिए कहा। यानी कि पहले तो दोनों मिलकर उसकी बुराई कर रहे थे और उसे इतना अपमानित महसूस कराया कि वह घर छोड़कर जाने लगा। लेकिन जब नाताल्या को पता चला कि वो विवाह का प्रस्ताव लेकर आया था तो वो वापस अपने बात से पलट गई और अपने पिता को बोला कि उसे वापस लेकर के आओ।
लोमोव को बुलाने के लिए चुबुकोव तुरंत घर से बाहर निकल गया। जब लोमोव वापस लौट कर आया तो नाताल्या ने अपने कुत्तों के बारे में बातचीत शुरू की। कुछ समय बाद उन दोनों के बीच में वापस से बहस शुरू हो गई। जब नाताल्या ने बताया कि उसका कुत्ता स्क्विजर लोमोव के कुत्ते गेस से ज़्यादा बेहतर है। जल्दी चुबुकोव भी वहां वापस चला आया और तीनों मिलकर झगड़ने लगे। वो तीनों तब तक झगड़ रहे थे जब तक कि लोमोव को वापस से दिल का दौरा नहीं आ गया और वो वापस से एक बार बेहोश पड़ गया। यह देखकर नाताल्या ने अपने पिता से लोमोव को जगाने के लिए कहा, क्योंकि उसने अपनी इच्छा व्यक्त की कि वो लोमोव से शादी करना चाहती है। अचानक जब लोमोव ने आंदोलन किया और वो चिल्लाया तो उन्होंने उसे पानी पीने के लिए दिया और चुबुकोव ने नाताल्या का हाथ उसके हाथों पर रख दिया। वो दोनों शादी करने के लिए ये तैयार हो गए, पर उन दोनों के बीच का जो झगड़ा था वो नहीं रुका। उन दोनों के बीच में झगड़ा चलता रहा और इन दोनों पात्रों के बीच जुबानी जंग जारी रही और पर्दा नीचे गिर गया और इसी के साथ यह नाटक यहीं पर समाप्त हो गया। The proposal ये जो नाटक है इसमें इन दोनों कैरेक्टर्स के झगड़ालू प्रवृत्ति को दिखाते हुए हमें साथ साथ यह भी दिखाने की कोशिश की गई है कि कैसे दो धनी परिवार के लोग अपनी आर्थिक स्थिति बढ़ाने के लिए ये शादी को एक साधन के रूप में इस्तेमाल करते हैं।